नमस्कार। आज हम संयुक्त राष्ट्र शांति स्थापना कार्यों में भारत का योगदान विषय पर चर्चा करेंगे। संयुक्त राष्ट्र संघ का मूल ध्येय अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बनाए रखना तथा अंतर्राष्ट्रीय विवादों के शांतिपूर्ण समाधानों की व्यवस्था करना है। इस दृष्टि से भारत ने प्रारंभ से ही संयुक्त राष्ट्र संघ को सहयोग प्रदान किया है। देखते हैं इसमें पहला, कोरिया समस्या के समाधान में भारत का योगदान। 25 जून 1950 को संयुक्त राष्ट्र को सूचना दी गई कि उत्तरी कोरिया की सेनाओं ने दक्षिणी कोरिया के गणराज्य पर आक्रमण कर दिया है। उसी दिन सुरक्षा परिषद की बैठक हुई और उसमें यह घोषणा की गई कि इस शस्त्र आक्रमण से शांति भंग हुई है। सुरक्षा परिषद ने युद्ध विराम की मांग की, परंतु दो तीन दिन तक युद्ध चलते रहने पर परिषद ने सिफारिश की कि संघ के सदस्य कोरियाई गणराज्य को सशस्त्र आक्रमण का मुकाबला करने के लिए तथा उस क्षेत्र में शांति की स्थापना करने में सहायता दें। फलस्वरूप 27 जून 1950 को संघ ने यह घोषणा की कि उसने अपनी वायु तथा जल सेनाओं को और बाद में स्थल सेनाओं को भी दक्षिणी कोरिया की सहायता के लिए आज्ञा दे दी। यह एक सच्चाई है कि कोरिया की समस्या के समाधान में भारत के सक्रिय योगदान से तीसरे महायुद्ध को टाला जा सका। भारत की निष्पक्ष किंतु रचनात्मक भूमिका से उसकी अंतर्राष्ट्रीय प्रतिष्ठा बढ़ी। उत्तरी कोरिया जो आक्रमणकारी घोषित करने के बाद भी भारत ने सैनिक कार्रवाई में भाग नहीं लिया। भारत ने युद्ध में तटस्थता की नीति का अनुसरण करते हुए शांति की स्थापना में मध्यस्थता के लिए प्रयास किया। उसने संयुक्त राष्ट्र की सेनाओं द्वारा अड़तीसवीं समानांतर रेखा को पार किए जाने का विरोध किया। भारत ने संयुक्त राष्ट्र में अमेरिका के उस प्रस्ताव का विरोध किया जिसमें साम्यवादी चीन को आक्रांता घोषित किया गया था। कोरिया की समस्या सुलझाने के लिए भारत ने चीन को संयुक्त राष्ट्र के प्रतिनिधित्व प्रदान करने का प्रस्ताव रखा। कोरिया में शांति स्थापित करने के लिए भारत ने दोनों पक्षों को अपने अथक प्रयासों से सहमत किया। युद्ध विराम संधि के मार्ग में आने वाली युद्धबंदियों की अदला बदली की बाधा को भी दूर करने के लिए भारत का योगदान ऐतिहासिक महत्व रखता है। यह बात उल्लेखनीय है कि भारत के प्रयासों के फलस्वरूप ही 27 जुलाई उन्नीस सौ तिरपन को पानमुनजोम में कोरियाई युद्ध विराम संधि पर हस्ताक्षर हुए। युद्धबंदियों की समस्या को हल करने के लिए पाँच तटस्थ राष्ट्रों का एक आयोग नियुक्त किया गया, जिसकी भारत ने ही अध्यक्षता की। इस संबंध में भारत के जनरल थिमैया का योगदान अत्यधिक महत्व रखता है। तटस्थ राष्ट्रों के आयोग के अध्यक्ष रूप में भारत पर तीन उत्तरदायित्व डाले गए।
पहला, भारत इस आयोग का अध्यक्ष नियुक्त हुआ और इसे आयोग के कार्य पूर्ण करने का भार सौंपा गया। दूसरा, भारत को युद्धबंदियों की देखभाल व सुरक्षा का भार सौंपा गया। तीसरा, भारतीय रेड क्रॉस दल को युद्धबंदियों से संबंधित संपूर्ण चिकित्सकीय कार्य सौंपा गया। युद्धबंदी प्रत्यावर्तन आयोग के अध्यक्ष जनरल थिमैया थे। वैकल्पिक अध्यक्ष हेग में भारत के राजदूत बी एन चक्रवर्ती थे। भारत अभिरक्षक दल के अध्यक्ष मेजर जनरल थोराट थे। सितंबर के अंत में इस दल ने अपना कार्य प्रारंभ किया। इस दल में पाँच हज़ार व्यक्ति रेड क्रॉस दल को मिलाकर सम्मिलित थे। भारतीय दल ने बड़ी दृढ़ता एवं निष्पक्षता से अपना कार्य किया, यद्यपि उसमें उसे बड़ी कठिनाई का भी सामना करना पड़ा, क्योंकि युद्ध विराम की शर्तों द्वारा दोनों दलों का पूर्ण रूप से पालन नहीं किया जा रहा था। जनवरी उन्नीस सौ चौवन में दोनों दलों ने सारे युद्धबंदियों को मुक्त करने का निश्चय किया। आयोग ने बाईस हजार युद्धबंदी संयुक्त राष्ट्र संघ की कमान को सौंपे। कोरिया में भारत ने अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य किया। दो पक्षों के मध्य युद्ध विराम को लेकर जो तनाव था, उसे भारत ही अपनी तटस्थता व गुट निरपेक्षता की नीति के कारण कम कर सका। भारत के इस कार्य की विश्व में भूरी भूरी प्रशंसा की गई। दूसरा, हिंद चीन की समस्या और भारत। द्वितीय महायुद्ध से पूर्व हिंद चीन पर फ्रांस का अधिकार था, परंतु युद्ध में इसे जापान ने जीत लिया। जापान के आत्मसमर्पण के समय हिंद चीन के उत्तरी भाग पर राष्ट्रवादी चीन ने तथा दक्षिणी भाग पर ब्रिटेन ने अधिकार कर लिया। फ्रांस ने दक्षिणी भाग ब्रिटेन से प्राप्त कर लिया। वियतनाम में स्वाधीनता प्राप्ति के लिए वियनमी नामक संस्था की स्थापना हुई, जिसने फ्रांस से मुक्ति पाने के लिए संघर्ष प्रारंभ कर दिया। चीन में साम्यवादी शासन स्थापित हो जाने पर उन्नीस सौ उनचास में वियतनामी सेना ने साम्यवादी सहयोग के आधार पर फ्रांस की सेनाओं पर भयंकर आक्रमण कर दिया। साम्यवादी प्रसार को रोकने के लिए अमेरिका ने फ्रांस की सहायता की। पाँच वर्ष तक युद्ध चलता रहा। पाँच अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को अमेरिकी सीनेट ने हिंद चीन को साम्यवादियों के हाथ में जाने से रोकने का दृढ़ संकल्प किया। ऐसे संकटपूर्ण समय पर भारत ने युद्ध रोकने व दोनों पक्षों के मध्य समझौता कराने का हर संभव प्रयास किया। अमेरिकी हस्तक्षेप से अंतर्राष्ट्रीय संकट उत्पन्न हो गया था। 25 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने हिंद चीन की समस्या के शांतिपूर्ण समाधान के लिए जिनेवा सम्मेलन में विचार हेतु महत्वपूर्ण प्रस्ताव प्रस्तुत किया। उनका आग्रह था कि समस्त राष्ट्रों को चाहिए कि वे शांति एवं संधि उत्पन्न करने का वातावरण उत्पन्न करें। पंडित नेहरू चाहते थे कि युद्ध विराम के प्रश्न पर सबसे पहले विचार किया जाए एवं फ्रांस को हिंद चीन की पूर्ण स्वतंत्रता को शीघ्र ही स्वीकार कर लेना चाहिए।
उनका यह भी अनुरोध था कि फ्रांस व हिंद चीन स्वयं सीधी वार्ता करें ताकि युद्ध के वातावरण का अंत हो सके। पंडित नेहरू ने यह भी कहा कि अमेरिका, सोवियत संघ, ब्रिटेन तथा चीन एक ऐसा समझौता करें जिससे यह निश्चय किया जाए कि युद्धरत पक्षों को प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष रूप से कहीं से भी किसी भी तरह की सहायता न मिले। उनका विचार था कि जिनेवा सम्मेलन की प्रगति की रिपोर्ट संयुक्त राष्ट्र को दी जाए एवं समझौता करने के लिए उनकी सहायता भी आमंत्रित की जाए। 26 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन से 27 जुलाई उन्नीस सौ चौवन तक जिनेवा सम्मेलन चला। अमेरिका की अनिच्छा के कारण भारत इस सम्मेलन का सदस्य नहीं बनाया गया। भारत को आमंत्रित न करने का कारण यह था कि भारत सम्मेलन की गतिविधियों पर दृष्टि रखने एवं सम्मेलन के बाहर रहकर शांति प्रयासों में सहायता देने की दृष्टि से जिनेवा भेजा। कृष्णा मेनन के प्रस्ताव ने यहाँ महत्वपूर्ण कार्य किया। विभिन्न राष्ट्रों के अध्यक्षों और प्रतिनिधियों से मिलकर उन्होंने ऐसे मतभेद भी दूर करवा दिए जिनसे वार्ता टूट जाने की संभावना उत्पन्न हो गई थी। फ्रांस के एक राजनीतिज्ञ ने कृष्ण मेनन को जोड़ने वाली जंजीर कहा। फ्रांस के प्रधानमंत्री ने फ्रेंच नेशनल असेंबली में समझौते के प्रयासों के लिए भारत की प्रशंसा की। 21 जुलाई उन्नीस सौ चौवन को जिनेवा सम्मेलन में साम्यवादी चीन की उपस्थिति में युद्ध विराम समझौते पर हस्ताक्षर हो गए, जिसके उपरांत हिंद चीन की राजनीतिक समस्या का समाधान करने के लिए तीनों सदस्यों का एक अंतर्राष्ट्रीय आयोग निर्मित किया गया, जिसकी अध्यक्षता भारत को स्वीकार करनी पड़ी। नेक्स्ट है कुवैत समस्या और भारत। 2 अगस्त 1990 को कुवैत पर इराक के हमले के कारण संयुक्त राष्ट्र संघ में खाड़ी संकट का मुद्दा छा रहा। भारत ने कुवैत से इराक की फौजों को बिना शर्त वापसी तथा कुवैत की संप्रभुता तथा स्वाधीनता की बहाली की मांग की। भारत ने सुरक्षा परिषद के संकल्पों के क्रियान्वयन के लिए अंतर्राष्ट्रीय समुदाय का साथ दिया। कंबोडिया और भारत। कंबोडिया के मसले के संबंध में की गई पहलकदमियों की परिणति 23 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे को पेरिस में एक व्यापक शांति समझौते से हुई। तब से संयुक्त राष्ट्र संघ ने कंबोडिया में संयुक्त राष्ट्र कार्मिकों की बड़े पैमाने पर तैनाती करने की दिशा में कदम उठाए। कंबोडिया में संयुक्त राष्ट्र अग्रिम दल तैनात किया गया, जिसमें भारत ने भी अपना योगदान दिया। भारत ने कंबोडिया के लिए संयुक्त राष्ट्र संक्रमणकालीन प्राधिकरण में भाग लिया। इस कार्य के लिए उसने अभी उसने अपनी सभी रैंकों के लगभग 1300 सैनिकों को वहां भेजा। आइए अब लास्ट में हम देखते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ के अन्य कार्यों में भारत का योगदान। संयुक्त भारत ने संयुक्त राष्ट्र संघ के विभिन्न कार्यों में समय समय पर योगदान प्रदान किया। भारत द्वारा संयुक्त राष्ट्र संघ के झंडे के अंतर्गत सबसे पहला और सबसे बड़ा सैन्य समूह कोरिया में 1950 में भेजा गया।
6112 लोगों का यह समूह उन्नीस सौ चौवन तक वहाँ रहा। इसी प्रकार उन्नीस सौ चौवन से 1970 तक भारत ने हिंद चीन में लगभग 1000 सैनिक तैनात किए। मिस्र, लेबनान, इराक, ईरान में भी भारत शांति सैनिक भेजे गए। उन्नीस सौ छप्पन में भारत ने स्वेज संकट के समाधान हेतु संयुक्त राष्ट्र के अनुरोध पर संयुक्त राष्ट्र की आपातकालीन सेवा में अपने सैनिक भेजे। इसी तरह का सहयोग भारत ने कांगो के संकट के समय भी किया। संयुक्त राष्ट्र के अनुरोध पर भारत ने सोमालिया में संयुक्त राष्ट्र कार्रवाई के लिए लगभग 1955 सैनिकों की एक ब्रिगेड भेजी, जिसमें सभी रैंकों के लोग थे। भारत ने मोजाम्बिक में भी संयुक्त राष्ट्र कार्रवाई के लिए सैनिक भेजकर योगदान दिया। भारत ने एक बटालियन टुकड़ी संयुक्त राष्ट्र अंगोला वेरिफिकेशन मिशन पर जुलाई 1955 में भेजी। वर्ष उन्नीस सौ छियानवे सत्तानवे के दौरान लगभग 1100 भारतीय सैनिक स्टाफ अधिकारी और सैनिक पर्यवेक्षक अंगोला में तैनात रहे। भारत ने संयुक्त राष्ट्र इराक, कुवैत पर्यवेक्षक मिशन और लाइबेरिया में संयुक्त राष्ट्र पर्यवेक्षक मिशन के लिए सैनिक पर्यवेक्षक उपलब्ध कराए। बोस्निया और हर्जेगोविना में भी संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय कार्य बल के लिए भारत पुलिस पर्यवेक्षक तैनात किए गए। भारत ने संयुक्त राष्ट्र रवांडा सहायता मिशन पर एक थल सेना बटालियन भी भेजी। भारत ने संयुक्त राष्ट्र हैती सहायता मिशन चरण सेकंड पर केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल की एक कंपनी भेजी। उन्नीस सौ अट्ठानवे में दक्षिणी लेबनान में भारतीय इन्फेंट्री बटालियन के शामिल हो जाने से भारत संयुक्त राष्ट्र शांति स्थापना में दूसरा सबसे बड़ा सैनिक सहायता देने वाला देश बन गया। मई 2005 में भारतीय सेना ने जवानों और अधिकारियों के एक बड़े दल के सूडान में तैनात किए जाने से भारत संयुक्त राष्ट्र शांति सेना में सबसे अधिक योगदान देने वाला देश बन गया। मार्च 2000 में उपद्रवग्रस्त अफ्रीकी राष्ट्र सिएरा लियोन में शांति स्थापना के लिए संयुक्त राष्ट्र शांति सेना के कार्य में सहयोग के लिए भारतीय वायुसेना की एक टुकड़ी को ग्रुप कैप्टन बी एस सिवाचा के नेतृत्व में शामिल किया गया। कुल मिलाकर भारत संयुक्त राष्ट्र शांति स्थापना कार्यों में सबसे बड़ा योगदान देने वाला देश रहा है और उसने अभी तक संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद द्वारा अधिदेशित 69 शांति मिशनों में से 48 में एक लाख अस्सी हजार से भी ज़्यादा सैनिकों को भेजा है। निष्कर्ष, भारत ने शांति स्थापना, निशस्त्रीकरण, उपनिवेशवाद के उन्मूलन, नवीन सदस्यों के विश्व संस्था में प्रवेश आदि के प्रश्नों पर संयुक्त राष्ट्र के साथ पूर्ण सहयोग किया एवं उसके आदर्शों में अपना विश्वास प्रकट किया। वस्तुतः भारत की विदेश नीति के लक्ष्य संयुक्त राष्ट्र के उद्देश्यों से मिलते जुलते हैं। भारत युद्ध से स्वयं बचना चाहता है और दूसरे देशों को भी इस भयंकर स्थिति से बचाना चाहता है।
भारत का यह स्पष्ट मत है कि विश्व शांति की संकल्पना संयुक्त राष्ट्र के बिना नहीं की जा सकती। यही एक ऐसी संस्था है जो विश्व को भय, अभाव व रोग से मुक्ति दिला सकती है। भारत ने संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा किए गए शांतिमय कार्यों, वैज्ञानिक अनुसंधानों और आर्थिक व सामाजिक कार्यों में हिस्सा लिया। भारत ही संभवतः एकमात्र ऐसा देश है जिसने संयुक्त राष्ट्र संघ की उपेक्षा या उल्लंघना नहीं की है। उदाहरणतः कश्मीर के प्रश्न पर भारत ने U N O के प्रस्तावों को स्वीकार किया। पाकिस्तान के आक्रमणकारी होते हुए भी भारत ने U N O की विराम संधियों के प्रस्तावों को स्वीकार किया और U N O की मांग पर भारत की शांति सेनाएं कोरिया, मिस्र और कांगो भेजी गई। Thank you.